हेलो दोस्तों, welcome technical Israr YouTube channel. दोस्तों अगर आप एक यूट्यूबर है और आपकी किसी भी वीडियो पे copyright claim आ गया है तो इससे आपकी जो अर्निंग है वो कट जाती है और आप परेशान हो जाते हो कि अब इसका क्या सॉल्यूशन है। आपको बताना चाहूंगा कि अगर आपकी किसी भी वीडियो पे इस तरह से आइकन है तो इसका मतलब होता है कि आपके वीडियो पे आपने कोई भी सॉन्ग या कोई म्यूजिक यूज किया है जिसकी वजह से दूसरे भाई ने आपको copyright claim दे दिया है। claim से वैसे कोई फर्क नहीं पड़ता आपके चैनल की स्टैंडिंग पे, पर हाँ रेवेन्यू पे फर्क पड़ता है। अगर दोस्तों आप copyright claim को अपनी वीडियो से सही सलामत सही तौर पे हटाना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपको एंड तक देखना पड़ेगा। बट उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब के लिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, क्योंकि आप सबको पता है कि हम क्वालिटी वीडियो के साथ विश्वास भी देते हैं। और प्यारी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप लाइक कर दीजिए।
दोस्तों अगर आपकी भी किसी भी वीडियो पे copyright claim है तो हम उसको कैसे रिमूव करते हैं उसके लिए समझाने के लिए आ गया हूं। लैपटॉप की स्क्रीन पे आपको जाना पड़ेगा वीडियोस में, जहां पे भी आपकी वीडियो रखी है उस वीडियो पे आप जाइए। अब आप ये देख लीजिए कि आपके कौन सी वीडियो पे copyright claim है। तो मैं नीचे की तरफ जाता हूं तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है एक वीडियो जहां पे लिखा है इनएलिजिबल फॉर मोनेटाइजेशन और यहाँ पे copyright claim है। दोस्तों ये एक ऐसी वीडियो है जिस पे मैंने एक सॉन्ग लगाया था, तो सॉन्ग की वजह से copyright claim आ गया है। अगर हमें ये देखना है कि ये किसने दिया, कौन है, हम इसके लिए क्या कर सकते हैं, तो यहाँ पे सी डिटेल में आपको जाना पड़ेगा। इस पे आपको क्लिक कर दीजिए। ये जो बात कर रहा हूं वो YouTube studio की बात कर रहा हूं। यहाँ पे लिखा है not not affected, यानी कि चैनल पे कोई इफेक्टेड नहीं है, ओनली टू ओनली ये जो इसका मोनेटाइजेशन ऑफ है और ये claim मिला है हमें। ठीक है, किसकी तरफ से मिला है, यहाँ पे लिखा है ओ डी ई म्यूजिक से मिला है। ठीक है, और यहाँ पे आप देख सकते हो कि copyright claim कहां से कहां तक है, तो इसने बता दिया है। और ये भी बता दिया कि कौन सा सॉन्ग हमने यूज किया है, और इसने ये भी बता दिया कि क्या लिखा है, कौ, कौन सा कंटेंट यूज किया है, ये लिखा है मुस्कुराएगा इंडिया। अब यहाँ पे दोस्तों हमें कई सारी बातों का ध्यान रखना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे लिखा है सेलेक्ट एक्शन, एक्शन इस पे आप क्लिक करिए। ठीक है, तो यहाँ पे इसने कहा है कि आप इसको ट्रिम करना चाहते हो, रिप्लेस सॉन्ग करना चाहते हो, या म्यूट करना चाहते हो, या डिस्प्यूट करना चाहते हो। तो हमें क्या करना है, इस सॉन्ग को हमें रिमूव करना है, हटाना है। उसके लिए यहां से भी हम इसको रिप्लेस भी कर सकते हैं, पर रिप्लेस हम यहां से नहीं कर रहे हैं। हमें जो सही तरीका है इसका वो मैं आपको बता देता हूं। यहां पे आपको क्लोज करना पड़ेगा, ठीक है, और यहां पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, ये वाला ये है, ठीक है, डिटेल पे आप क्लिक करिए, इस पेंसिल है इस पे आप क्लिक कर दीजिए। उसके बाद इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको नीचे जाना है और यह है एडिटर, ठीक है, इस एडिटर पे आप क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे ये आपका जो वीडियो है इस तरह से आपको दिखेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है वो सॉन्ग। तो इस सॉन्ग को हम हटाना चाहे तो हटा सकते हैं, ये है क्लिक, इस पे क्लिक करना पड़ेगा, ऑडियो मतलब, ठीक है। इसको आप हटाना चाहते हैं, रिमूव करना चाहते हैं, तो यहाँ पे लिखा है क्या लिखा है, इरेज ऑडियो। तो यहाँ पे आप क्लिक करिए, ठीक है, और इसको यहाँ से इरेज कर दीजिए, ठीक है, और यहाँ पे सेव कर दीजिए। ये है एक्चुअली में पूरे सॉन्ग से अगर आप पूरा सॉन्ग आपको हटाना है तो यहाँ से आप हटा सकते हो, ठीक है। अब ये रिफ्रेश होगा और उसके बाद यहाँ से जो इसका सॉन्ग है वो यहाँ से हट जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो claim है वो हट चुका है, ठीक है। अगर हम दूसरा कोई लगाना चाहते हैं तो वो भी लगा सकते हैं, दूसरा कोई ऑडियो लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा ऐड पे, और जो भी यहाँ पे फ्री है वो आप लगा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो ये ऑडियो लाइब्रेरी होती है जो यूट्यूब की खुद की होती है, ठीक है। इसमें आप ऐड कर सकते हो, यहाँ पे ऐड टू वीडियो, ये कोई भी यहाँ पे इसका चार्ज मतलब यहाँ पे claim नहीं आएगा, इस तरह से यहाँ पे आप लगा सकते हो, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे सेव चेंज पे क्लिक कर देना और सेव पे क्लिक कर देना। तो इसका मतलब है जो भी आपका पहले वाला सॉन्ग है वो हट जाएगा और जो ये फ्री ऑडियो वाला है जो यूट्यूब यूट्यूब की तरफ से आपको दिया गया है तो ये ऐड हो जाएगा। तो अब इसका मतलब है कि आपका जो claim है वो आपकी वीडियो से हट जाएगा। नीचे की तरफ आपको दिखाना चाहूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो वो यहाँ पे हट चुका है।
तो दोस्तों इस वीडियो से आपको सीखने को मिल गया होगा कैसे आप अपनी वीडियो से copyright claim को रिमूव कर सकते हैं, कैसे फ्री लाइब्रेरी म्यूजिक वाले सॉन्ग को ऐड कर सकते हैं। तो ये समस्या आपकी खत्म हो गई है। पर दोस्तों यहाँ पे दूसरी क्वेरी ये भी है, अगर आपकी वीडियो एग्जाम्पल के तौर पे तीन मिनट की है और आपने उस वीडियो के बीच में थर्टी सेकंड का सॉन्ग या फिर गाना यूज कर लिया या कोई म्यूजिक यूज कर लिया है, पर आपको वो पार्ट हटाना है, कट मारना है, तो ऐसे केस में आपको क्या करना पड़ेगा, उसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बनाने वाला हूं। अगर इस टाइप की वीडियो आपको चाहिए तो कमेंट में मेरे को जरूर बताना, मैं नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर ही बना दूंगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।